आप खबरे मिस्तार से करोना बार्स के चलते सरकार दोरा जारी की गई एडवाजरी के वाबजूद हमिरपुर जिला में कई सिक्षन संस्थान आज भी खुले रही जानकारी के अनुसार डिगरी कॉल्स हमिरपुर में चात्रों का हजूम लगा रहा तो नेरे सित बार्नी की इवं उद्यान कॉलस भी चातर पढ़ाई के लिए आए हुए थे तो बोरंच की करीर पॉइंट उन्वस्टी में चातर करोना बार्री की परवादा करते हुए संस्थान में आते हुए दिखे जिसके जलते सर्याग सरकार दोराजारी एडवाजरी को नजर अन्दास किया जा रहा है और इस दिक्षर संस्थानों के फावंकों के दोरावी सरकार की एडवाजरी की परवाद नहीं की जा रही है जिसते स्थानी लोगों ने कड़ा एतरार जिताया है बही NSUI के अधिक स्टोरी ठाकूर ने करोना बारिस के चलतें सरकार दोरा जारी की गई एडवाजरी का स्वागत किया है उनका कहना है कि कॉलेज के बच्चों के प्रैक्टिकल एक्जाम चल रहे हैं लेकिन कॉलेज पर शशन दोरा ने कॉलेज में परवेस नहीं दिया जा रहा है जिस पर उन्होंने सरकार से मांग किया कि इस्तिती को स्पस्ट किया जाए ताकि चात्रों की पढ़ाई बादित ना हो करोना बारिस के चलते सरकार दोरा जारी की गई एडवाजरी के वाबजूद हमिरपुर जिला में कई सिक्षन संस्थान आज भी खुले रहे जानकारी के अनुसार डिगरी कॉल्स हमिरपुर में चात्रों का हजूम लगा रहा तो नेरे सित बारिकी इवं उद्यान कॉलेज भी चात्र पढ़ाई के लिए आयोए थे तो बोरंच के करीर पॉइंट उन्वस्टी में चात्र करोना बारिरी की परवादा करते हुए संस्थान में आते हुए दिखे जिसके चलते सर्याग सरकार दोरजारी एडवाजरों को नजरंदास्क किया जा रहा है और इस तिक्षन संस्थानों के वावंकों के दोरा भी सरकार की एडवाजरी की परवाद नहीं की जा रही है जिस्ते स्थानी लोगों ने कड़ा एतरार जिताया है बही NSUI के अधिक स्टोरी ठाकूर ने करोना वाइरस के चलते सरकार द्वारा जारी की गई एडवाजरी का स्वागत किया है उनका कहना है कि कॉलेज के बच्चों के प्रैक्टिकल एक्जाम चड़ रहे हैं लेकिन कॉलेज पर शशन द्वारा ने कॉलेज में परवेस नहीं दिया जा रहा है जिस पर उन्होंने सरकार से मांग किया कि इस्तिती को स्पस्ट किया जाए ताकि छात्रों की पढ़ाई बादित ना हो देखिए हिमाचल पुदेश सरकार द्वारा जो ये 31 मार्स तक जो है वो सिक्सल सल्थानों को बंद करने का फैसला लिया गया है इसका हम तहे दिल से स्वाधित करते हैं लेकिन आप देख रहे होंगे कि जैसा अखमिपुल महाभी तयल्य में जो बच्चे है वो असमनजस के महाल में जो है वो खुद को पा रहेै क्यांकि कहीं लोगों के प्रैक्टिकल बीच में हैं और जो क्यों लोग प्रशास्चन वो उनको रोक रहा है और बच्चों को अभी तक ये भी पता नहीं है कि उनका जो है वो मिड टरम कप से स्टार्ट होने हैं या जो प्रैक्टिकल है वो कैसे होने हैं तो जिस तरह से बच्चों के भी डर्ग का महौल है और आप देखेंगे कि आप इस कारण बच्चों को जो है वो प्रभावित भी होना पड़ा अपने डिली दिन चले उनको गेट पे रोका गया त कुछ जो है वो प्रशाशन द्वारा जो है कॉलेज प्रशाशन द्वारा जो है वो लिखी तरूब में दिया जाए ताकि जो बच्चे जो है वो अपने स्टिती जो है समझ सके और इस वाइरस के दश के बीच में अपनी पड़ाई भी जाई रख सके क्योंकि आपको पता ह रहे हैं तो हमारा प्रशाशन से यहीं अनरोध है कृप्या जो है वो जल्द से चल्द गाइड लाइन पूरी जो है वो निकाल दे